Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, बहुत से लोगों को CONFUSION है कि हमारी जो गूगल एड्स की playlist है यूट्यूब के ऊपर 60 वीडियोस की, उसमें और जो हमारा गूगल एड्स का प्रीमियम कोर्स है, प्रीमियम 2020 का कोर्स है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। कहीं वो जो हमारा प्रीमियम पेड कोर्स है गूगल एड्स का, उसमें जो फ्री, आ, हमारी playlist है उसके वीडियोस तो नहीं है। तो पहली चीज तो मैं ये आपको क्लियर कर देता हूं कि जो 60 वीडियोस हमारे यूट्यूब के ऊपर गूगल एड्स के एब्सोल्युटली फ्री हैं, उनका एक भी वीडियो जो है वो हमारे पेड कोर्स के अंदर नहीं है, एक भी वीडियो हमारे पेड कोर्स के अंदर नहीं है। और भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, क्योंकि जैसे मैं अब आपको बता रहा हूं कि ये जो 2020 वाला हमारा कोर्स है ये पेड है और प्रीमियम है, तो डेफिनेटली जो हमारा 60 वीडियोस का फ्री वाला जो आप यूट्यूब के ऊपर, अ, देखते हैं कंटेंट, उससे कहीं ज्यादा, कहीं ज्यादा इसके अंदर वैल्यू है। इसके अंदर वो सारी Practical अप्रोचेस, स्ट्रैटेजीज और वो जो हमारी एजेंसी अप्रोच है कि हम एजेंसी में किस तरीके से काम करते हैं, वो सारी चीजें इस वाले हमारे पेड वाले कोर्स के अंदर हैं। और भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, मैं आपको उन सारे डिफरेंसेस को एक एक करके क्लियर कर देता हूं ताकि आपको ये एक बार कंफर्म हो जाए कि जो हमारे गूगल एड्स की फ्री playlist है, फ्री playlist है यूट्यूब के ऊपर, उसमें और जो हमारा पेड कोर्स है उसमें बहुत फर्क है। ठीक है, तो गाइज मैं डिफरेंस एक एक करके आपको बता देता हूं। ये तो जो हमारे 60 वीडियोस आप देख रहे हो यूट्यूब की playlist के ऊपर, ये एब्सोल्युटली फ्री है, एब्सोल्युटली। दूसरा जो हमारा पेड कोर्स है गूगल एड्स का, उसमें 100 प्लस वीडियोस हैं, 28 आवर्स ऑफ कंटेंट है, और कंटेंट जो है वो केवल इतना ही कंटेंट नहीं है, रेगुलरली हम उसको अपडेट करते रहेंगे। ठीक है, तो एक तो डिफरेंस ये हो गया कि यहाँ पर 60 वीडियोस हैं और यहाँ पर 100 वीडियोस हैं। प्लस जो कंटेंट की डेप्थ है वो भी बहुत ज्यादा है। जैसे कि यहां पर अगर आप देखोगे तो सर्च एड के रिस्पेक्ट में आपको 4 से 5 वीडियोस ही मिलेंगे। यानी जब मैं बात कर रहा हूं सर्च एड्स के बारे में इस फ्री वाली playlist में, तो यहां पर केवल आपको सर्च एड से रिलेटेड 4-5 या हो सकता है 6-7 वीडियोस मिल जाए, बहुत ज्यादा से ज्यादा। यहां पर सर्च एड के ऑलमोस्ट केवल और केवल सर्च एड्स के आपको 40 वीडियोस होंगे, लगभग लगभग 40 वीडियोस होंगे, एक दो ऊपर नीचे। तो आप ये समझ सकते हो कि डेप्थ कितनी है इस कोर्स की। ये जो हमारा प्रीमियम कोर्स है ये बहुत इन डेप्थ में है, ठीक है, बिल्कुल Practical अप्रोच के ऊपर है। जो, आ, हमारे डैशबोर्ड्स हैं, जो हमारे क्लाइंट के डैशबोर्ड्स हैं, वो सारी चीजें हमने वहां पर शो करी कि देखो ये चेंजेस करने से क्या हुआ, वो सारे जो जितनी भी, आ, आप देखते हैं रिपोर्ट्स वगैरह, वो सारी हम लोगों ने वहां पर शो करी है। ठीक है, और यहाँ पर क्या है, ये जो, आ, playlist आप देख रहे हो गूगल एड्स की जो यूट्यूब के ऊपर है, इसमें मेन फोकस इस बात के ऊपर है कि आपको गूगल एड्स की एक अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि किस तरीके से काम करता है, कितने तरीके के एड्स हम गूगल एड्स के थ्रू बना सकते हैं। बहुत इन डिटेल हम लोग नहीं गए, ठीक है। अगर मैंने बताया भी उसमें तो केवल ये बताया कि देखो आप इस तरीके से एड्स बना सकते हो। हमने, अ, एड रन, अ, एड रन करने के बाद जो ऑप्टिमाइजेशन की स्ट्रैटेजीज वगैरह होती है, वो सारी चीजें हम लोगों ने इस जो आप playlist देखते हो।
गूगल एड्स की यूट्यूब के ऊपर जो playlist है उसमें हम लोगों ने इन सारी चीजों को कवर नहीं किया है, बल्कि हमने यहाँ पर ये सारी चीजें कवर की क्योंकि यहाँ पर हमारे पास डेटा है ऑलरेडी, हमारे पास जो बहुत बड़े-बड़े कैंपस रन हो रहे हैं उन सब की डेटा है, तो हम बड़ी इजीली आपको वहां पर बता सकते हैं कि आप किस तरीके से ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हो या हमने अपने पहले किस तरीके से ऑप्टिमाइजेशन किए और उसके बेसिस पर किस तरीके से हमारे रिजल्ट्स आए। तो ये सारी चीजें हमारी पेड कोर्स में कवर है, बहुत इन डिटेल में कवर है। मॉड्यूल्स की अगर बात करें तो यहाँ पर जो मॉड्यूल्स है वो भी ज्यादा है, जैसे कन्वर्जन की, कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन के, शॉपिंग एड्स की, इन सारी चीजों की हम लोगों ने बात यहां पर नहीं की है। एडवांस ट्रैकिंग की हम लोगों ने बात नहीं की है। कन्वर्जन किस तरीके से सेटअप करते हैं, कन्वर्जन किस तरीके से ऑप्टिमाइज करते हैं, इन सारी चीजों की बात फ्री वाले में नहीं हुई है। लेकिन इन सब की बात मॉड्यूल के फॉर्म में, यानी कि मल्टीपल वीडियोस को लेकर हमने पेड कोर्स में बात करी है, तो बहुत फर्क है गाइस, ठीक है। फिर से जो ये वाला जो आपका यूट्यूब का जो आप फ्री playlist देखते हो 60 वीडियोस की, इसका मोटिव केवल और केवल ये था कि आपको गूगल एड्स की अंडरस्टैंडिंग हो जाए, आप समझ जाओ कि गूगल एड्स क्या होते हैं और किस तरीके से काम करते हैं। ये बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट होता है, जहां पर मैंने ये भी बताया है कि आप गूगल के ऊपर, गूगल एड्स के ऊपर अकाउंट किस तरीके से बनाते हैं, एमसीसी अकाउंट क्या होता है, मास्टर अकाउंट क्या होता है, ठीक है। इन सारी चीजों से हम लोगों ने शुरुआत करी है बेसिक से और बहुत एडवांस लेवल तक गए हैं, ठीक है। और जैसे मैंने ये बताया आपको मॉड्यूल्स में भी फर्क है, इसमें बहुत ही लिमिटेड मॉड्यूल्स हैं, इसमें बहुत ही ज्यादा मॉड्यूल्स हैं, ऑलमोस्ट सारे मॉड्यूल्स हैं और इन डेप्थ हैं। देन ये बहुत ही Latest है, ये 2020 में क्रिएट हुआ है। ये playlist अगर आप देखेंगे तो ये 2019 में playlist क्रिएट करी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट इज जो बहुत से लोगों को CONFUSION रहता है और मेल और कॉल्स के थ्रू सबसे पहले यही लोग पूछते हैं कि इन दोनों में फर्क में कहीं ऐसा तो नहीं है कि यही वाले वीडियोस जो हैं यही आप पेड कोर्स में ही डाल रहे हो। मैं बात तो कर रहा हूं 100 वीडियोस की, बट कहीं ऐसा तो नहीं है, ये क्वेरी आती है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि 60 वीडियोस आपने यही उठा के इसके अंदर डाल दिए और 40 और बना दिए। गाइज ऐसा बिल्कुल नहीं है, इसमें से कोई भी एक सिंगल भी वीडियो इस पेड वाले कोर्स के अंदर नहीं है। ये बिल्कुल नए वीडियोस हैं, ये सारे 2020 के रिकॉर्ड किए हुए वीडियोस हैं, ये 2019 के रिकॉर्ड किए हुए वीडियोस, राइट। बात क्लियर होगी क्योंकि इसको हमने इन डिटेल बनाया तो यहां वाले वीडियोस यहां हम ला भी नहीं सकते। बात क्लियर हुई? तो यहां का एक भी वीडियो आपको पेड कोर्स के अंदर नहीं मिलेगा। तो एक CONFUSION ये दूर हो गया। दूसरा तो पूछते हैं फर्क क्या है, तो फर्क तो कोई भी वीडियो यहां का यहां है ही नहीं, तो ये पूरी फ्रेश जो है कोर्स है, Latest कोर्स है। और इसमें जो हम लोगों ने मॉड्यूल्स की बात करी है उनसे कहीं ज्यादा मॉड्यूल्स, कहीं ज्यादा एडवांस मॉड्यूल्स इसके अंदर है। सारी Practical जो है स्ट्रेटेजीज के ऊपर हम लोगों ने बात करी है। जो एक्चुअल क्लाइंट्स के डैशबोर्ड्स वगैरह होते हैं, क्लाइंट्स की जो एक्चुअल डेटा है उसको रेफरेंस में लेकर उसको उसको रेफर करते हुए हम लोगों ने सारी ऑप्टिमाइजेशन और उन सारी स्ट्रेटेजीज की बात इसमें की है। फाइन। देन जैसे मैंने बताया कि कंप्लीट एजेंसी अप्रोच है, रियल डैशबोर्ड्स हम लोगों ने हम लोगों ने बात करी रियल डैशबोर्ड्स की, और रियल डेटा जो है, real dashboards in the sense client की डेटा और रियल क्लाइंट की डेटा आपको यहां पर मिलेगी, राइट। तो ये बहुत ही बेसिक है। अगर आप गूगल एड्स की शुरुआत कर रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल जीरो पे हैं, ठीक है, कुछ भी नहीं पता है, तो वो चीज भी हमने प्रीमियम में कवर करी है, वो चीज भी हमने प्रीमियम कोर्स में कवर करी है, बिल्कुल जीरो से। अगर आपको ये भी नहीं पता है कि सर्च एड होते क्या हैं और डिस्प्ले एड्स होते क्या हैं, तो वहां से हमने शुरुआत करी है और किस तरीके से हम पचास पचास साठ साठ लाख रुपए, सत्तर सत्तर लाख रुपए के सर्च एड्स केवल रन कर रहे हैं, वो हमने इसमें कवर किया है, ठीक है। तो बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक कवर किया गया है। इसमें वो कोई लिंक नहीं है आपको, बेसिक से एडवांस का कोई लिंक नहीं है। अगर आपको केवल ओवरव्यू चाहिए देन ये playlist बहुत अच्छी है आपके लिए, अगर केवल ओवरव्यू चाहिए। लेकिन अगर आपको इस फील्ड में काम करना है, अगर प्रैक्टिकली आपको कैंपेन्स रन करने हैं, ठीक है, हाई बजट के कैंपेन्स रन करने और एजेंसी अप्रोच समझनी, मैं फिर से इस बात पे फोकस कर रहा हूं, अगर आपको एजेंसी अप्रोच समझनी है कि एजेंसी में किस तरीके से काम होता है, then this course is for you, right. बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो दोनों में अभी आपको डिफरेंस समझ में आ गया। बहुत से लोगों को कंफ्यूजन था कि ये भाई इस कोर्स में और इस कोर्स में क्या फर्क है, तो ये प्रीमियम कोर्स है इसीलिए ये पेड में है और ये आपको एब्सोल्युटली फ्री यूट्यूब के जो हमारी playlist आप जाएंगे यूट्यूब चैनल पे तो वहां पर आपको फ्री में मिल जाएगा। नेक्स्ट इज, अगर आपको इसको एक्सेस करना है तो किस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं पेड वाले कोर्स को, ठीक है। पेड वाले कोर्स के लिए हमारा एक पोर्टल है, आप जा सकते हैं इसके ऊपर courses dot W S Cube Tech dot com, ठीक है। ये हमारा वेब पोर्टल है, ऐप भी है, उसकी भी मैं अभी बात करूंगा आपसे। Courses dot W S Cube Tech dot com है, यहां पर आप जा सकते हैं और यहां पर आप जब कोर्सेज में जाएंगे तो यहां पर आपको ये गूगल एड्स का कोर्स दिखाई देगा। This is Google ads course and the worth of this course is two triple nine. Right now the price is basically two triple nine. जो वर्थ है ये बहुत ज्यादा है क्योंकि बहुत सारा एक्सपीरियंस जो है हमारा एजेंसी लेवल का वो सब हमने इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर दिया हुआ है आपको। तो प्राइसिंग इसकी जरूर टू ट्रिपल नाइन है, बट इसकी वर्थ बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा इसकी वर्थ है। और इसी के साथ दो हमारे जो दो और अलग कोर्सेज हैं, जैसे एक तो गूगल एड्स का कोर्स है, देन एक हमारा Facebook Ads का कोर्स है, एंड देन एक हमारा एसईओ का कोर्स है। फाइन, तो इन तीनों का अगर बंडल्ड आप लेना चाहें तो बंडल्ड भी आपको मिल जाएगा, यानी कि तीनों कोर्सेस जो है पैक में आपको मिल जाएंगे। That is of rupees seven four double nine, seven four double nine, ठीक है। तो ये एक बंडल्ड पैकेज है आपके सामने, ठीक है, जो है हमारा search engine optimization, Facebook ads और गूगल एड्स का। और गूगल एड्स जिसके लिए बहुत ज्यादा कॉल्स आती हैं, जो कंफ्यूजन है उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। दूसरी चीज जो एक्सेस आपको करना है वो दो तरीकों से आप कर सकते हैं। एक तो मैंने वेब पोर्टल बता दिया, सेकंड इज अगर आप चाहें तो हमारी ऐप से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं और परचेस कर सकते हैं। परचेस करने के बाद आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो ये गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाना है और WsCubeTech आपको सर्च करना है, ठीक है। ये ऐप सर्च नहीं करना है, बेसिकली WsCubeTech आपको सर्च करना है, आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, लोगो आप देख लीजिएगा, ऐप आपको मिल जाएगी। और आ, उस ऐप में कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। एक और चीज मैं आपको बता दूं, ये अभी के लिए for now it is only available on Android. तो अगर आप ऐप, ऐप के थ्रू जाना चाहते हैं तो फिर केवल आपको, अगर आपके पास एंड्रॉइड प्लेटफॉर्म है then only you can do, ठीक है। अदरवाइज वेब पोर्टल आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, वेब पोर्टल यूज कर सकते हैं। तो यहां पर ऐप में भी आप यहां से Google ads course को बाई कर सकते हैं, राइट गाइस। तो आई बिलीव अभी आपका ये CONFUSION दूर हो गया होगा कि दोनों चीजें बहुत अलग हैं गाइस, बहुत अलग है। एक 2019 में बना है, एक 2020 में बना है। एक की जो अप्रोच थी वो ये थी कि उसमें बेसिक्स कवर किए जाएं। एक जो कोर्स है प्रीमियम कोर्स, उसकी अप्रोच ये है कि बेसिक्स के साथ इंटरमीडिएट लेवल और फिर एडवांस लेवल को भी कवर किया जाए, ठीक है, सारी चीजों को कवर किया जाए, कैंपेन बनाना, उसका ऑप्टिमाइजेशन, स्केलिंग, बहुत सारी मेथोडोलॉजीज, टिप्स, ट्रिक्स, स्केल कैसे करते हैं और जो हम एजेंसीज में स्ट्रेटजीज यूज करते हैं, वो सारी चीजें, वो सारी चीजें उसमें कवर है जो हमारा पेड कोर्स है। तो गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.